हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हैं आप सब ठीक होंगे। तो weekly current affair session में आपका स्वागत है। अगर आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो स्टेट की हो, सेंटर की हो, हर एग्जाम के लिए करंट अफेयर बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत हेल्पफुल है। ठीक है, तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। So the first one is which tunnel has received India Building Congress IBC Best Infrastructure Project Award in April 2022? अप्रैल 2022 में किस सुरंग को Indian Building Congress Best Infrastructure Project का पुरस्कार मिला है? अटल सुरंग को। अटल सुरंग को IBC Best Infrastructure Project Award मिला है अप्रैल 2022 में। इसके बारे में हम जानते हैं। अटल सुरंग जो है भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पे एक राजमार्ग सुरंग है और ये हिमाचल प्रदेश में लेह मनाली राजमार्ग पर हिमालय के पूर्वी पीर पंजाल रेंज में रोहतांग दर्रे के नीचे बनाया गया है। ये इसकी लोकेशन ज़रूर से देखना क्योंकि बहुत बार इसकी लोकेशन पूछी जाती है अटल टनल की। ठीक है, वर्तमान में श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग 9.20 किलोमीटर की भारत में सबसे लंबी है और कश्मीर को देश के बाकी हिस्सों से जोड़ती है। इसे Chenani Nashri tunnel, Patni top tunnel के नाम से भी जाना जाता है। ये एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रखी है आप लोग के लिए। ठीक है, नेक्स्ट है dash has conducted a national level logistics seminar Logisim Vayu 2022 in April 2022। Dash ने अप्रैल 2022 में एक राष्ट्रीय स्तर की रसद संगोष्ठी लॉजिसिम वायु 2022 आयोजित की है। किसने की है? आर्मी ने की है, नेवी ने की है, एयरफोर्स ने की है? क्वेश्चन ये पूछ रखा है। ठीक है, तो ये हम इसके बारे में हम जानेंगे। ये कर रखी इंडियन एयरफोर्स ने। तो इंडियन एयरफोर्स के जो चीफ मार्शल हैं विवेक चौधरी ने गुरुवार को नई दिल्ली में लॉजिस्टिक सेमिनार लॉजिसिम वायु 2022 का उद्घाटन किया है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है Robert Golob has been elected as the prime minister of which country in April 2022? Robert Golob को अप्रैल 2022 में किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है? स्लोवेनिया के। ठीक है, तो रॉबर्ट गोलोब को स्लोवेनिया के प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है अप्रैल 2022 में। अगर हम स्लोवेनिया की बात कर रहे हैं तो उन्होंने क्या किया था, जो रॉबर्ट गोलोब है उन्होंने जने जनाजा को हराया और जो स्लोवेनिया है उसकी राजधानी जुबुलजाना है। ठीक, बरोत पहाड़ स्लोवेनिया के राष्ट्रपति हैं। प्राइम मिनिस्टर तो हमें रोबोट का पता चल गया, बरोत पहाड़ इसके राष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट है who among the following has taken over a vice chief of army staff. निम्नलिखित में से किसने थल सेना अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया है? ये अपॉइंटमेंट्स के बारे में कह लो, कोई भी नई चीज़ हुई है उसके बारे में क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। ठीक है, तो lieutenant general B S Raju, इनका पूरा नाम है बग्गा बली सोमे सोमशेखर।
बग्गावल्ली सोमशेखर, ठीक है, बल्लाबली सोमशेखर राजू लेफ्टिनेंट जनरल अभी के नए vice chief of army staff के रूप में उन्होंने पदभार ग्रहण किया है। ठीक है, सी ऑप्शन। नेक्स्ट है who has been released a Marathi book Amit Shah Ani Bhajapachi Vatsal in April 2022। अप्रैल 2022 में किसने मराठी पुस्तक अमित शाह अनि भजापची वत्सल का विमोचन किया है? देवेंद्र फडणवीस ने। ठीक है, थोड़ा इस बुक के हम बारे में जानते हैं। इस बुक में पूरा जो अमित शाह हैं अपने भाजपा के निर्माण का उन्होंने कैसा किया, उनकी जीवन यात्रा सब का इसमें योगदान का दस्तावेज करा हुआ है। मूल रूप से डॉक्टर अनिर्बन गांगुली और शिवानंद द्विवेदी द्वारा लिखित पुस्तक का मराठी में अनुवाद, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि मराठी में अनुवाद किसने किया, ज्योत्सना कोल्हाटकर ने किया है। ठीक, नेक्स्ट है who won a gold medal in final of 50 metre rifle 3 position event at the Khelo India University Game in Bengaluru. Bengaluru में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स में 50 मीटर राइफल 3 पोजीशन इवेंट के फाइनल में किसने स्वर्ण पदक जीता है? सरताज सिंह तिवाना ने। सरताज सिंह तिवाना ने बेंगलुरु में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स में 50 मीटर, कैटेगरी हमें पता होना चाहिए, 50 मीटर राइफल 3 पोजीशन इवेंट में फाइनल में स्वर्ण पदक जीता है। तो सरताज सिंह तराना, अगर हम पूरा डिटेल में बात करें तो देखते हैं, सरताज सिंह तिवाना ने ओलंपिक में ऐश्वर्या प्रताप सिंह तोमर को हराकर बेंगलुरु में हुआ था ये खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी में 50 मीटर राइफल 3 पोजीशन इवेंट में स्वर्ण पदक लाए हैं। उन्होंने लवली यूनिवर्सिटी, लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी का प्रतिनिधित्व किया था। पुरुषों की सौ मीटर, दस मीटर, सॉरी, पुरुषों की 10 मीटर पिस्टल फाइनल में सी सी एस मेरठ में वरुण तोमर ने स्वर्ण पदक और पंजाबी विश्वविद्यालय के सुरिंदर सिंह ने रजत पदक जीता है। ठीक, वरुण तोमर ने स्वर्ण पदक और सुरेंद्र सिंह ने रजत पदक जीता है और अपना सरताज सिंह तिवाना जी 50 मीटर में स्वर्ण पदक लेकर आए हैं। ठीक, 50 मीटर का भी पता चल गया, 10 मीटर का भी पता चल गया, दोनों नोट कर लेना कहीं पर। नेक्स्ट है Tata Son will merge Air India with which of the following. Tata Son निम्नलिखित में से किसके साथ एयर इंडिया का विलय करेगा? बहुत बार जैसे बैंक्स मर्ज हो जाते हैं, वैसे भी एयरलाइंस भी मर्ज हो जाती हैं। तो जो Tata Sons will merge Air India किसके साथ कर रहा है, वो अपना एयर इंडिया किसके साथ मर्ज कर रहा है, वो एयर एशिया के साथ। ठीक है, एयर इंडिया और एयर एशिया मर्ज होने वाला है। ठीक, नेक्स्ट है who among the following has won the prestigious Whitley Gold Award in April 2022? निम्नलिखित में से किसने अप्रैल 2022 में प्रतिष्ठित विटले गोल्ड अवार्ड जीता है? अपने चारुदत्त मिश्रा जी ने। थोड़ा हम इसके बारे में जानते हैं ये क्या है। उन्हें एशिया के लिए एशिया हाई माउंटेन इकोसिस्टम में बड़ी बिल्ली मतलब तेंदुए का रूप है, प्रजातियों के संरक्षण और पुनः प्राप्ति में स्वदेशी समुदाय को शामिल करने के योगदान के लिए ये सम्मानित किया गया है। और ये इनका दूसरा विटले अवार्ड है, पहला भी इनको 2005 में मिला था। ठीक, और प्रभावी जमीनी स्तर पर संरक्षण को मान्यता देने, जश्न मनाने के लिए विटले फंड फॉर नेचर द्वारा हर साल विटले अवार्ड आयोजित किया जाता है। जो भी ग्रास रूट कंजर्वेशन को सेलिब्रेट करता है, रिकॉग्नाइज करता है, उनको दिए जाते हैं विटले अवार्ड्स। ठीक है, नेक्स्ट है India first Amrit Sarovar develop in which of the following state. Bharat का पहला अमृत सरोवर निम्नलिखित में से किस राज्य में विकसित हुआ? तो ये अपना हुआ उत्तर प्रदेश में। थोड़ा इसके बारे में हम जानते हैं। भारत का पहला अमृत सरोवर रामपुर की ग्राम पंचायत पटवई उत्तर प्रदेश में बनकर तैयार हो गया है। रामपुर में 75 तालाबों को अमृत सरोवर के रूप में विकसित करने के लिए चुना गया था। ठीक, नेक्स्ट है who has been appointed as a new chairperson of National Association of Software and Service Companies, NASSCOM. ठीक, नैसकॉम के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? कृष्ण रामानुजन को। और अगर हम नैसकॉम की बात करें तो इसके प्रेसिडेंट है देवजानी घोष। ठीक, ये प्रेसिडेंट है। और न्यू चेयरपर्सन किनको चुना गया है? कृष्ण रामानुजन को। ठीक, हेडक्वार्टर कहाँ है? दिल्ली में है। फाउंड कब हुआ था? 1 मार्च 1988 में नैसकॉम फाउंड हुआ था। ठीक, नेक्स्ट है which district has become first district with library in every village. कौन सा जिला हर गांव में पुस्तकालय वाला पहला जिला बन गया है? ठीक है, हर गांव में पुस्तकालय है यहाँ, ये बन गया है जमराता डिस्ट्रिक्ट झारखंड। ठीक है, लगभग 8 लाख की आबादी वाले इस जिले में हर 6 ब्लॉक में 118 ग्राम पंचायत है और प्रत्येक पंचायत में एक इक्विप्ड लाइब्रेरी है जो कि 9 से 5 बजे तक खुली रहती है। हर एक डिस्ट्रिक्ट में लाइब्रेरी है जो बच्चों के लिए लगातार 9 से 5 बजे तक खुली रहती है। और यहाँ करियर काउंसलिंग, मोटिवेशनल क्लासेस, इनकी भी फ्री क्लासेस दी जाती है। और कभी-कभी जो I S, P C S होते हैं, आई ए एस ऑफिसर्स होते हैं, I P S officers होते हैं, वो भी आते रहते हैं बच्चों को मार्गदर्शन कराने के लिए, मोटिवेशनल स्पीच देने के लिए, अपनी पूरी लाइफ जर्नी बताने के लिए कैसे उन्होंने अपना यू पी एस सी वगैरह क्लियर किया है। तो बहुत ही शानदार चीज़ ये बच्चों के लिए खोली गई है, है ना, जमारता डिस्ट्रिक्ट में, झारखंड में।
नेक्स्ट है how many medal have been won by the Indian wrestler at the 35 edition of Asia Wrestling Championship 2022 held in Ulaanbaatar Mongolia. Mongolia के उलान बटर में आयोजित एशिया कुश्ती चैंपियनशिप 2022 के 35वें संस्करण में भारतीय पहलवानों ने कितने पदक जीते हैं? टोटल पदक पूछ रखे हैं, सत्रह पदक जीते हैं। कहाँ पे हुआ था? मंगोलिया के उलान बटर में हुआ था। ठीक है, कुश्ती की बात कर रहे हैं, सत्रह पदक जीते हैं। सत्रह पदक में से उन्होंने एक स्वर्ण है, पाँच रजत हैं रजत हैं और ग्यारह कांस्य हैं। सत्रह पदक भारतीय पहलवानों द्वारा जीते गए हैं। ठीक, बहुत ही गर्व की बात है मंगोलिया में। नेक्स्ट है Elvira Bitro has passed away recently. She was the captain of sports Indian women team. ठीक है, अभी हाल में ही एल्वेरा बिट्रो का निधन हो गया। वो किस भारतीय महिला टीम की कप्तान थी? तो ये पूछ रहे किसकी थी वो? फुटबॉल की थी, क्रिकेट की थी, रेसलिंग की थी, हॉकी की थी? वो एक्चुअली हॉकी की थी। ठीक है, एल्वेरा बिट्रो, और ये 81 साल की हो गई थी, उनकी डेथ हो गई। ठीक है, वृद्धावस्था में काफ़ी बीमारियों की वजह से इनकी डेथ हो गई और ये कर्नाटक से थी। ठीक है, बहुत ही शानदार खिलाड़ी थी ये भी हॉकी की। नेक्स्ट है James Drigwell Rymbai passed away recently. He was the former chief minister of which state? James Drigwell Rymbai का हाल में ही निधन हो गया, वो किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? नाम से ही लग रहा, नाम से ही आप रिकॉग्नाइज कर पाएंगे, ये आ, शायद ईस्ट साइड के ही होंगे, है ना, ईस्ट साइड के ही होंगे, नाम से ही लग रहा है जेम्स ड्रेगवेल रिम्बाई। ये ऐसे तेलंगाना में नाम नहीं होते, राजस्थान में भी नहीं होते हैं, हाँ मेघालय त्रिपुरा में कह सकते हैं, हो सकते हैं। तो ये कहाँ के चीफ मिनिस्टर थे? ये अपने पूर्व मुख्यमंत्री थे मेघालय के। ठीक है, मेघालय के थे। नेक्स्ट है which city has become the first city in India to have vacuum based sewer? कौन सा शहर वैक्यूम आधारित सीवर वाला भारत का पहला शहर बन गया है? आगरा। जो आगरा शहर है वो वैक्यूम आधारित सीवर वाला भारत का पहला शहर बन गया है। ठीक, नेक्स्ट है which district has become the first district in India to cover hundred percent of household under Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana Sehat scheme. Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana Sehat Yojana के तहत हंड्रेड परसेंट सौ प्रतिशत परिवारों को कवर करने वाला भारत का पहला कौन सा जिला बन गया है? अपना सांबा डिस्ट्रिक्ट जम्मू। ठीक, तो इसमें क्या है, सांबा डिस्ट्रिक्ट जम्मू में क्या है, ये आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना जो था उसमें हंड्रेड परसेंट परिवारों को कवर किया गया है। तो हंड्रेड परसेंट परिवारों को सिर्फ यही कवर किया गया अभी तक का सांबा डिस्ट्रिक्ट जम्मू में। ठीक, नेक्स्ट है dash became the first airline in Asia to land its aircraft using the dash indigenous navigation system Gagan. Dash स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली गगन का प्रयोग करके अपने विमान को उतारने वाली एशिया की पहली एयरलाइन बन गई है कौन सी? इंडिगो। इंडिगो पहली बन गई है जिसने स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली गगन, जो गगन है उसका प्रयोग करके अपने विमान को उतारने का कष्ट उठाया है, या फिर पहला एयरलाइन बन गई है जिसने ऐसा काम किया है, वो है अपना इंडिगो। ठीक, नेक्स्ट है name the author of the book not just a night watchman by inning in the BCCI. Night not just a night watchman my innings in the BCCI पुस्तक के लेखक का नाम बताइए। विनोद राय। तो विनोद राय द्वारा ये बहुत ही शानदार पुस्तक लिखी गई है, not just a night watchman my inning in the BCCI, Vinod Rai द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट है who among the following has become the fourth fastest athlete in 200 metre in May 2022। निम्नलिखित में से कौन 2022 में 200 मीटर में चौथा सबसे तेज एथलीट बन गया है? देखो सब बच्चे याद करेंगे फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, लेकिन यहाँ पूछा गया फोर्थ, फोर्थ एथलीट का नाम यूज पूछा गया वो भी 200 मीटर में। ठीक है, तो वो है Erriyon Knighton. Erriyon Knighton fourth fastest athlete बन गए हैं 200 मीटर में। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड भी जान लेते हैं। ठीक है, फर्स्ट है उसेन बोल्ट 19.19 सेकंड में, यूहान ब्लैड 19.26 में, वहीं अमेरिका के माइकल जॉनसन ने 19.32 से पीछे हैं। ठीक है, और अगर हम इनकी बात करें एरियन का, ये 19.49 सेकंड था इनका। ठीक, नेक्स्ट है in May 2022 Jain deemed to be university became the winner of Khelo India University Game 2022 with dash gold medal. मई 2022 में Jain deemed to be university, एक यूनिवर्सिटी है ये, डैश स्वर्ण पदक के साथ खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2021 की विजेता बनी है वो यूनिवर्सिटी। ठीक है, तो ट्वेंटी, ट्वेंटी गोल्ड मेडल के साथ 20 गोल्ड मेडल जीते हैं ये जैन यूनिवर्सिटी। ठीक, जैन यूनिवर्सिटी की टीम 20 स्वर्ण, 7 रजत और 5 कांस्य पदक के साथ चार्ट में शीर्ष स्थान पर रही है। इसके बाद लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी एलपीयू ने सत्तारह, 17 स्वर्ण और पंजाब विश्वविद्यालय ने 15 स्वर्ण पदक जीते हैं। ठीक, सबसे पहले खेलो इंडिया में जैन का नाम है 20, फिर एलपीयू अपनी लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी 17, फिर पंजाब यूनिवर्सिटी है 15 के साथ। ठीक, नेक्स्ट है, in weight lifting who scripted history by become the first Indian to win a gold medal at the IWF junior world championship at Heraklion in Greece in May 2022। भारोत्तोलन में किसने मई 2022 में ग्रीस के हेराक्लियन में आईडब्ल्यूएफ जूनियर विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय बनकर इतिहास रच दिया? पहली है तो अपने में ही इम्पोर्टेंट हो जाता है, ठीक, अपनी हर्षदा शरद गरुड़ जी। उन्होंने 45, सबसे पहले कैटेगरी जानना बहुत ज़रूरी है, 45 किलोग्राम भार वर्ग में एक सौ तिरपन किलोग्राम भार उठाया। तुर्की की बेकटास कांसू ने रजत पदक जीता है, जबकि मोल्दोवा ने त्योडोरा लुमिनिता हिंकू ने कांस्य पदक जीता है, ठीक। और अपनी जो पहली भारतीय बन गई जिसने स्वर्ण पदक जीता है, हर्षदा शरद गरुड़ जी। नेक्स्ट है, what is the rank of India in the world press freedom index 2022। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में भारत का क्या स्थान रहा है? 150वां स्थान रहा है, वन फिफ्टियथ रैंक रही है भारत की वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2022 में, ठीक। और नॉर्वे पहले पे रहा, डेनमार्क दूसरे पे रहा, स्वीडन तीसरे पे रहा, एस्टोनिया चौथे पे रहा, फिनलैंड पांचवें पे रहा। First, second, third, fourth, fifth बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। इंडिया का तो हमें पता होना ही चाहिए, बाकी फर्स्ट टू फिफ्थ भी पता होना चाहिए। उत्तर कोरिया सूची में सबसे नीचे रहा, पाकिस्तान 157, श्रीलंका 146, बांग्लादेश 162, म्यांमार 176। अपने पड़ोसी देशों का भी हमें पता होना चाहिए, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये इंडेक्स, इनसे क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं, इनको नोट डाउन कर लेना या फिर स्क्रीनशॉट ले लेना। नेक्स्ट है, which football club has won the thirty fifth Spanish league title in May 2022। मई 2022 में किस फुटबॉल क्लब ने 35वें स्पेनिश लीग खिताब जीता है? ठीक, अपने रियल मैड्रिड ने। तो रियल मैड्रिड फुटबॉल क्लब है, उसने thirty fifth Spanish league title जीता है। और हाँ, साथ में ही मेरी ऐप है जो Knowledge Rising Hub नाम से, उसमें या तो गूगल प्ले स्टोर में मिल जाएगी आप, या मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, जल्दी से जाके डाउनलोड करो। उसमें सी जी एस एल के मॉक टेस्ट चल रहे हैं और जल्दी ही एम टी एस के मॉक टेस्ट भी चलने वाले हैं उसमें, ठीक है। नेक्स्ट है, इन विच स्टेट मियाँ का बड़ा station has been rename to Mahesh Nagar halt in May 2022। मई 2022 में किस राज्य में मियाँ का बड़ा स्टेशन का नाम बदल के महेश नगर हॉल्ट कर दिया? मैंने बताया ना, जैसे नाम बदलने वाला या अपॉइंटमेंट ऐसा बहुत आता है। अब जैसे मियाँ का बड़ा बोल रहे हैं, इसका नाम बदल के महेश नागर हॉल्ट कर दिया, ये किस राज्य में है ये पूछ रखा है, ये अपने राजस्थान में है, ठीक है। मियाँ का बड़ा नाम चेंज करके महेश नागर हॉल्ट कर दिया है।
नेक्स्ट है which country cricket team has become world number one rank T twenty team in May 2022? मई 2022 में किस देश की क्रिकेट टीम विश्व की नंबर एक रैंकिंग वाली टी ट्वेंटी टीम बन गई? नंबर वन। बहुत ही गर्व की बात होगी अगर आपको पता चलेगा अपना भारत बना है। कौन बना है? भारत बना है। तो भारत क्रिकेट टीम विश्व की नंबर वन पे रैंकिंग वाली टी ट्वेंटी की टीम बन गई है। ठीक, नए कप्तान रोहित शर्मा ने नेतृत्व में भारत आईसीसी द्वारा जारी वार्षिक टेस्ट रैंकिंग 2021-22 सीजन में दुनिया की नंबर वन रैंकिंग में अपना भारत सबसे ऊपर है। ठीक, तो यहाँ तक के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर थे इस हफ्ते के, जो कि बहुत हेल्पफुल, बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।